जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। मैं bholi स्वागत करत हूँ आप सबके आपके अपन YouTube channel cook with Bholi में। तो संगवारी हो, आज मैं आप मन बर motichur ke laddu बनाए के एकदम सिंपल और आसान से recipe लेके आए हूँ। तो सबसे पहले एकरा मैं हाँ बेसन ले ले हूँ। तो जे बेसन से हमन हा कढ़ी पकौड़ा वगैरह बनाथन ना नॉर्मली, वही वाला रेगुलर बेसन हरे है, एकदम स्पेशल कोई दानादार वाला बेसन नो है। एक बर्तन में एक कटोरी बेसन डाल दे हूँ मैं हाँ, और वही कटोरी से एक कटोरी में एक पानी ले हूँ। तो पूरा पानी हमन ला एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालबो और एकदम अच्छा से एला हमन ला फेंट लेना है, ताकि एमे कोई भी गुठली वगैरह मत रहे। और बेसन है बहुत ज़्यादा पानी नहीं सोखे, तो एकर तैला ध्यान में रखो आप मन हा। और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एकर बैटर तैयार कर लेबो हमन हा। तो देख सकत हो आप मन हा, एक, एक कटोरी पानी में थोड़ा सा पानी बचे है, पूरा पानी के इस्तेमाल नहीं हो है एकरा। अब एकर घोल थोड़ा ऐसे बनाए हूँ मैं हा, एकदम जैसे पकौड़ा के घोल रहते ना, थोड़ा गाढ़ा, उतना गाढ़ा भी नहीं है, और एकदम जैसे बुंदी के घोल रहते उतना पतला भी नहीं है, मीडियम है एकर घोल हा। घोल हमार तैयार है। अब एकर एक कढ़ाई रख दे हूँ मैं हा, ओमे तेल डाल दे हूँ, तेल अच्छा से गर्म हो गए है। ओकर बाद सिंपल इसने चम्मच लेके हमन ला एमे थोड़ा थोड़ा डालते जाना है घोल ला। अब ये दे थोड़ा लंबा लंबा आकार में मैं डालत हूँ, तो एकदम पकौड़ा का समर घोल है नहीं है, थोड़ा ओकर से पतला है, तो इसने पकौड़ा जैसे हमन ह डाल देबो एला। और एमे मैं कुछ भी नहीं डाले हूँ, सोडा वगैरह कोई चीज़ के यूज़ नहीं करे हूँ। नीचे से जैसे ही ये सिक जाही हमन एला पलट देबो और अलट पलट के जैसे हमन पकौड़ा तलथा ना, बिल्कुल वैसने तल के एला तैयार करना है। तो देख सकत हो आप मन ह एक बार के तल चुके हैं, एला निकाल देबो हमन ह। और पूरा घोल के इसने पकौड़ा बना के मैं तैयार कर चुके हूँ। और जैसे ही यह ठंडा हो जाही थोड़ा से, एला मैं हाँ बड़े बड़े पीस में तोड़ ले हूँ। तो एला थोड़ा दरदरा पीस के हमन ला तैयार करना है। तो देख सकत हो आप मन हाँ थोड़ा दरदरा से एकर पाउडर बना के तैयार करे हूँ मैं हाँ। और एकदम सुंदर दिखत है देखे में, है ना, जैसे बारीक वाला बुंदी आथे बिल्कुल वैसने तरीका से दिखत है हाँ। तो एला एक अलग प्लेट में निकाल देबो हमन हाँ। अब एक कढ़ाई में मैं एक कटोरी शक्कर डाल दे हूँ। तो जे कटोरी से मैं बेसन ले रहे हूँ ना, वही कटोरी से एक कटोरी एक शक्कर ले हूँ और एक कटोरी एक में हाँ पानी डाले हूँ। एक फूड कलर है, तो यह ऑरेंज फूड कलर है, लेकिन कलर एकदम येलो टाइप के आते, एकदम ऑरेंज कलर नहीं आए एकर। तो दो चुटकी वाला कलर डाले हूँ मैं। तो देख सकत हो आप मन है एकर कलर एकदम येलो टाइप के आए है ना, बहुत ज़्यादा ऑरेंज कलर में नहीं आए है, एकदम येलो टाइप के आए है। तो एक मैं थोड़ा से रेड वाला फूड कलर के इस्तेमाल करत हूँ। तो आप मन कर अगर दोनों कलर है तो आप मन यूज़ करो, नहीं तो आप मन एला हटा भी सकत हो। अच्छा से एला मिक्स कर देबो। अब एक करा थोड़ा से दरदरा कूटे हुए इलायची के पाउडर है, यहू ला में मिक्स कर देबो। एकर से एकर टेस्ट और खुशबू दोनों बहुत ही अच्छा है इलायची के पाउडर डाले से।
तो एकरा मैं यहाँ एक तार के चाशनी बना के तैयार कर चुके हूँ। तो ये देख सकत हो आप मन हा एक तार बनाथे, एकदम चिपचिपा से लगत है हाथ में। जब जब दोनों उंगली के बीच में हमन ऐसे रगड़बो ना तो ये चाशनी एकदम चिपचिपा से लगत है और एक तार बनाथे। बस तैयार है हमार चाशनी हा। आँच ला हमन हा कम कर लेबो और जतका भी हमन हा पकौड़ा के पाउडर बना के तैयार करे हन ओला ही में डाल देबो और एकदम अच्छा से मिक्स कर लेना है एला। अभी ही करा दो चम्मच घी डालत हो मैं हा देसी घी। तो हमन हा घी के इस्तेमाल पहले नहीं करे रहे हन, घी में तलथे है ना, लेकिन हमन हा तेल में तले हन, लेकिन घी के स्वाद लाना है हमन ला। तो एकरा मैं हा दो चम्मच घी डाले हूँ देसी वाला। तो बस गैस ला हमन हा बंद कर देबो, एला ढक के इसने छोड़ देबो ठंडा होए बर। तो देख सकत हो लगभग आधा घंटा के बाद में मैं हा एला चेक करत हूँ, अच्छा से ठंडा हो गए है। अब एक छोटे छोटे लड्डू बना के हमन ला तैयार करना है, जैसे भी आप मन ला बनाना है उतना बड़े साइज आप मन बना लो। तो मैं हाँ एक मीडियम साइज के लड्डू बनाए हूँ, एकदम आसानी से बन जाते और बहुत ही सुंदर दिखा था हमारा लड्डू, देख सकते हो आप मन ह। तो इसने हमन ला पूरा लड्डू ला बना के तैयार करना है। और मैं अभी आप मन ला बहुत ज़्यादा घी दिखत होई है ना, लेकिन जैसे जैसे ठंडा हो जाही घी जम जाही ओकर बाद अतका घी नहीं दिखी आप मन ला एमे। अगर घी ला आप मन ह निकाल दू या कम कर दू ना तो हार्ड बन जाही लड्डू ह एकदम कड़ा कड़ा। तो दो चम्मच ह पर्याप्त है, उतना ही डालना है आप मन ला, ओकर से ज़्यादा भी मत डालू और ओकर से कम भी मत डालू। तो देखो पूरा लड्डू हमार बन के तैयार। और सिर्फ एक कटोरी बेसन में हमन आधा किलो से ज़्यादा लड्डू बना के तैयार करे हन। एकदम सॉफ्ट बने हमार लड्डू ह, बहुत ही टेस्टी है। आप मन एक बार जरूर ट्राई करके देखो, आप मन ला भी ये बहुत ज़्यादा पसंद आई। तो मिलता अगले वीडियो में, तब तक बर जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।